नौकरी की चाहत रखने वाले युवाओं के लिए एक अच्छी खबर है कि अगले साल में उन्हें सरकार एक बड़ी खुशखबरी दे रही है। आने वाले छः महीने में सत्तर हजार से भी ज़्यादा बहाली स्वास्थ्य विभाग में निकाली जाएगी, जिसके लिए विभाग ने पूरी तैयारी कर ली है। इस बात की सूचना स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने दिया है। उन्होंने कहा कि स्वास्थ्य विभाग आने वाले छः महीने में सत्तर हजार युवाओं के लिए बहाली निकालेगी, जिसमें पैंतीस हजार एएनएम की वैकेंसी होगी और इसके लिए सभी तरह की तैयारियाँ शुरू हो चुकी है, जिसे नए साल में लागू कर दिया जाएगा। इस बात की जानकारी देते हुए अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने कहा कि विभाग ने सभी तैयारी कर ली है और तैयारियों को मद्देनजर रखते हुए समय सीमा भी हमने निर्धारित कर लिया है, जो अगले छः महीने की है। अगले छः महीने में बिहार के युवाओं को स्वास्थ्य विभाग में नौकरी मिलनी शुरू हो जाएगी। इसके साथ साथ मिशन साठ को लेकर मुख्यमंत्री डिजिटल स्वास्थ्य योजना पर भी काम हो रहा है, यानी कि मिशन साठ के अंतर्गत स्वास्थ्य व्यवस्था को डिजिटलाइज्ड कर दिया जाएगा, जिसके लिए सभी जिलों में काम की शुरुआत हो चुकी है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सत्तर हजार नौकरियों में किन किन पदों पर भर्ती निकाली गई है और इसके लिए युवाओं को क्या कुछ करना होगा, सब कुछ आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। बिहार में बीस लाख नौकरी देने की शुरुआत हो चुकी है। अगले साल से ही सरकार सभी विभागों में नौकरी देने की शुरुआत करेगी, जिसके लिए तैयारियां भी शुरू कर दी गई है। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने बीते दिन इस बात की जानकारी दी कि आने वाले छह महीने में स्वास्थ्य विभाग में सत्तर हजार कर्मियों की बहाली निकाली जाएगी, जिसमें से पैंतीस हजार एएनएम ही होंगी। इस काम के लिए छह महीने का समय लिया गया है, जिसकी शुरुआत जनवरी महीने से कर दी जाएगी। इसके अलावा मिशन साठ के अंतर्गत स्वास्थ्य विभाग को डिजिटलाइज्ड कर दिया जाएगा, जिसमें दो चरण में काम किया जाएगा। पहले चरण में पटना, गोपालगंज, सिवान और नालंदा जिले में डिजिटल स्वास्थ्य व्यवस्था दी जाएगी, तो वहीं पर दूसरे चरण में बचे हुए बाकी के जिलों में काम किया जाएगा। मिशन साठ के अंतर्गत स्वास्थ्य व्यवस्था में काफ़ी कुछ काम किया जा चुका है और इस व्यवस्था को बेहतर बनाने की कोशिश की गई है। इसके साथ साथ बीते दिन सचिव प्रत्यय अमृत ने यह भी बताया कि बिहार देश का इकलौता पहला राज्य है जहां पर स्वास्थ्य सुविधाओं को लेकर ऐप तैयार किया गया है। स्वास्थ्य विभाग में हर बीमारी के लिए अलग-अलग ऐप बनाया गया था, लेकिन अब सभी ऐप को एक जगह लाया गया है और एक ही ऐप के माध्यम से स्वास्थ्य सेवाओं का लाभ उठा पाएंगे। ऐप का नाम भाव्या ऐप रखा गया है, जिसके माध्यम से हर जिले के लोगों को स्वास्थ्य सुविधाओं का लाभ मिलेगा। जिस सत्तर हजार पदों पर भर्ती निकाली जाएगी, उसमें स्वास्थ्य विभाग के मेडिकल कॉलेज अस्पतालों, फिजियोथेरेपी कॉलेज के अलावा कुछ अन्य अस्पतालों के लिए भी नए पद बनाए गए हैं। स्वास्थ्य विभाग में दांत की समस्या से जुड़े रोगियों की संख्या बढ़ती जा रही है, जिसे देखते हुए विभाग ने डेंटल सर्जनों के सहयोग के लिए 702 पदों पर डेंटल हाइजीनिस्ट की नियुक्ति करेगी। राज्य के कुल नौ मेडिकल कॉलेज अस्पतालों और आठ मेडिकल कॉलेज में एनएमसी के लिए छब्बीस पद पर नियुक्ति करवाई जाएगी, जिसमें emergency medicine, hospital administration, health administration, sports medicine के विभागों में बहाली होगी। इसके साथ साथ सरकारी मेडिकल कॉलेज में पीजी और डिप्लोमा पास करने वाले छात्रों से बॉन्ड के आधार पर भी लगभग चार हज़ार पदों पर बहाली निकाली जाएगी, जिसमें तेरह सौ तीस पदों पर विभाग की ओर से अगले छः महीने में ही नियुक्ति होगी। कुल मिलाकर बात यही है कि आने वाले छः महीने में स्वास्थ्य विभाग में कुल सत्तर हज़ार पदों पर बहाली निकाली जाएगी, जिसके लिए तैयारी भी हो चुकी है। स्वास्थ्य विभाग के अपर सचिव प्रत्यय अमृत ने इस बात की जानकारी देते हुए स्वास्थ्य विभाग की व्यवस्था को और भी सुचारू ढंग से चलाने को लेकर कई सारे जरूरी कामों के बारे में बताया है। इसके साथ साथ मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने ये भी कहा कि बिहार में स्वास्थ्य विभाग को और भी बेहतर बनाने के लिए सभी कामों को शुरू कर दिया गया है, जिसको लेकर सूचना भी दे दी जाएगी। बाकी आप इस बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की तमाम खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।